Hello friends, AIS education YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। इग्नू का एक बड़ा अपडेट है। इग्नू ने एक नया फॉर्म ओपन किया है उन विद्यार्थियों के लिए जो इग्नू एक कंपटीशन अभी आयोजित करने जा रही है, जिसकी लास्ट डेट 15 सितंबर 2021 आपको अप्लाई करने की है। उसके लिए PRIZES हैं, पहला बीस हज़ार रुपये, दूसरा पंद्रह हज़ार रुपये और तीसरा दस हज़ार रुपये। चैलेंज का नाम है IGNOU innovative app development challenge 2021। Details आपको दिखा रहा हूँ, उसके लिए पूरा गाइडलाइंस और फॉर्मेट सब कुछ जारी कर दिया गया है। लेकिन जिससे पहले वीडियो में स्टार्ट करूँ, जो भी हमारा चैनल AIS EDUCATIONS पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो भी अपडेट्स हम अपलोड करें वो आप लोगों तक पहुंच सके। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे व्हाट्सअप और टेलीग्राम ग्रुप के लिंक दिए गए हैं, जहां पे आप लोग हमें फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों के सामने मैं नोटिफिकेशन दिखा देता हूँ शॉर्ट में, उसके बाद डिटेल्ड गाइडलाइंस में शॉर्ट में आपको बताऊँगा, जो मेन मेन चीज़ें कवर करूँगा। तो पहला है ये इग्नू के नए और पास आउट स्टूडेंट्स यानी कि एल्यूमिनी भी इसमें रजिस्टर कर सकते हैं। जो PRIZES है मैंने आपको बता दिए थे, पहला बीस हज़ार रुपये, दूसरा पंद्रह और तीसरा दस हज़ार रुपये निर्धारित किया गया है। तो इसके अलावा डिटेल्ड गाइडलाइंस इस लिंक पे भी है और मैं भी अभी आपको दिखाऊंगा। और अप्लाई करने के लिए गूगल फॉर्म का लिंक ये आपके सामने है। और जो मेन गाइडलाइंस है और मेन मेन चीज़ें, क्या टॉपिक है, कैसे क्या करना है, ये भी आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले तो यही है कि जो एरियाज हैं इनोवेटिव ऐप डेवलपमेंट चैलेंज के, पहला है material dispatch and distribution tracking system for IGNOU students. IGNOU के विद्यार्थियों के स्टडी मटेरियल के डिस्पैच और ट्रैकिंग सिस्टम और उसके डिस्ट्रीब्यूशन को ट्रैक करने के लिए आपको बनाना है। दूसरा, all kind of student related information through single window platform as IGNOU help desk for IGNOU student. IGNOU के स्टूडेंट्स के लिए सभी इन्फॉर्मेशन सिंगल विंडो प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल कराना। इसके अलावा जो ऑनलाइन काउंसलिंग सभी स्टडी सेंटर्स और रीजनल सेंटर्स में होती है उसको मॉनिटर करना। इसके अलावा online tracking of status of assignment submission, evaluation and awards, connecting IGNOU students and alumni as IGNOU alumni network. तो ये सब इसमें पूरे पांच टॉपिक दिए गए। इन पे आप किसी भी टॉपिक को सिलेक्ट करके उस पर अपना डॉ-, पहले डॉक्यूमेंट आपको बनाना है। डॉक्यूमेंट आपका अप्रूव हो जाएगा तो फिर आपको ऐप बनाने के लिए प्रोसीड करने के लिए टाइम दिया जाएगा। दो राउंड इस कंपटीशन के रखे गए हैं। इसके अलावा ये भी लिखा गया है कि जो इग्नू स्पेसिफिक ऐप्स हैं ये सभी, इसलिए स्टूडेंट्स को ये ऐप बना करके इनका सोर्स कोड इग्नू को ट्रांसफ़र करना होगा और कॉपीराइट भी इग्नू को यूज़ के लिए फर्दर डेवलपमेंट, फर्दर मेंटेनेंस के लिए in the interest of IGNOU students देना होगा। पार्टिसिपेट करने के लिए सबसे पहले आपको ये गूगल फॉर्म फिलअप करना है। उसके बाद सेकंड स्टेप है, उसके बाद जो चैलेंज है दो राउंड में हेल्ड होगा। पहला राउंड जो रजिस्टर्ड स्टूडेंट्स हैं उनको अपना डिज़ाइन डॉक्यूमेंट ऑफ ऐप, जो सेलेक्टेड प्रॉब्लम उनके एरिया है, जो एरिया प्रॉब्लम का उन्होंने सेलेक्ट किया है उसके लिए अपना सबमिट करना है, जो कि एक टीम ऑफ एक्सपर्ट्स के द्वारा इवेल्युएट किया जाएगा। इसके बाद शॉर्ट लिस्टेड स्टूडेंट्स हैं फर्स्ट राउंड के, उनको सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करने के लिए ऐप को बनाना होगा अपने पर्टिकुलर एरिया में। इसके अलावा दो students The students will be required to present their design document before a panel of experts in virtual mode and they will be given guidance for further refining the design document. जो सिलेक्टेड स्टूडेंट है फर्स्ट राउंड के, उनको फर्दर गाइडेंस भी दिया जाएगा। इसके अलावा उनको अपना ऑनलाइन मोड में अपनी डॉक्यूमेंट को प्रेजेंट करना होगा पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स के सामने वर्चुअल मोड में। तो सेकंड राउंड के जो स्टूडेंट्स हैं उसके शॉर्ट लिस्टेड स्टूडेंट्स हैं उनको ऐप बनानी है, फिर उस ऐप को इवेल्युएट किया जाएगा टीम ऑफ एक्सपर्ट्स के द्वारा और बेस्ट थ्री ऐप्स हैं उनको अवार्ड दिया जाएगा, प्राइजेज और सर्टिफिकेट भी दी जाएंगी। Students may have to present their apps in the virtual meeting mode. अगर कंडीशन यहीं चलती रही तो हो सकता है इनको ऐप को भी अपने वर्चुअल मोड में प्रेजेंट करना पड़े। प्राइस मैं बता चुका हूँ सेम है, बीस बीस हज़ार, पंद्रह हज़ार और दस हज़ार रुपये। और इसके अलावा जो राउंड टू में स्टूडेंट्स पहुँचेंगे उनको सर्टिफिकेट ऑफ पार्टिसिपेशन इग्नू के द्वारा दिया जाएगा। तो लास्ट डेट है पंद्रह सितंबर दो हज़ार इक्कीस रखी गई है। कोई क्लैरिफिकेशन आपको चाहिए तो N C I D at the rate IGNOU dot A C dot in पर मेल करके पूछ सकते हैं। और फॉर्म आप लोगों के सामने है, आप फिलअप कर सकते हैं। पूरा गूगल फॉर्म का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे रहा हूँ। ये गूगल फॉर्म है, इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, वहाँ से आप डायरेक्टली इसे फिल कर सकते हैं। ये था इग्नू का student innovative app development challenge 2021 form. ये आपके सामने, आपको कुछ नहीं, नॉर्मल डिटेल्स भरनी है, अपना नाम, enrolment number, program code, regional centre, address, mobile number, email. आप पास आउट हो चुके हैं तो भी आप भर सकते हैं और काम कर सकते हैं। ये थी हमारी आज की बड़ी अपडेट।